Hello everyone, welcome back to my channel 45,852 में से 16 हरजार प्रधान आध्यापक प्रधान सिक्षक पदो पर महिलाओं की होगी निवपी इसके लिए तैयारी जो है सुरू हो गई है सिक्षा विभाग अक्टूबर में BPSC को रिक्ती भेजेगा और उसकी 15 दिनों के बाद मतलब विग्यापन प्रकासित हो जाएगा 45,852 प्रधान आध्यापक और प्रधान सिक्षक वहाली के लिए आवेदल लेने की प्रिक्रिया दिशंबर तक शुरू हो जाएगी शिक्षा विभाग अक्टूबर में BPSC को प्रात्मिक विध्याले में 40,518 प्रधान शिक्षक और उच्चे मादमिक विध्याले में 334 प्रधाना दियापक की रिक्ती भेजेगा शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी जो है तेज कर दी है दोनों पद नए संबर के है इसलिए रोश्टर क्लियरंस में परिशानी नहीं होगी सामाने प्रशासन विभाग के आरक्षर प्रधान के अंशार 35% महिला प्रधाना अध्यापक और प्रधान शिक्षक होंगे 60,000 प्रधान शिक्षक और प्रधान अध्यापक पतपर महिलाओं की नियुक्ती होगी अन्य बर्गों के लिए भी आरक्षन का प्रधान होगा प्रधान शिक्षा का मूल बेतन 3500 रुपे निर्धारित किये गए यानि डिये एचर सहीद अन्य भत्ता जोर का प्रती मालगवर 4500-47000 रुपे जो है इनको मिलेंगे प्रधान शिक्षा को प्रधान अध्यापक का बे शिक्षा विभाग से रिक्ती मिलने के 15-20 दिनों के अंदर विग्यापन प्रकासित कर दी जाएगी विग्यापन प्रकासित के बाद योग्य सिक्षकों को एक माह तक आविदन का मौका दिया जाएगा आविदन आने के बाद स्कूर्ट्णि कर परिख्षा आयोजन में बहारी के लिए 150-150 बस्तुनिष्ट प्राश्ण पूछे जाएंगे, प्रतेक प्राश्ण का एक अंग के होंगे, 0.21 प्रतिशत नेगेटिव मार्किंग होगी, यानि चार प्राश्ण के गलत उत्तर देने पर एक अंग जो है, कटेंगे, दो घंटे की परिक्षा होगी, परि अनुभव होंगे मानने, राज्य सरकार की स्कूल में पंचायती रासंस्थान एवन नगा निकासंस्थान के तहट उच्छे मादमिक विद्याले में नियुनतम आठ वर्स और मादमिक स्कूलों के सिक्षक के लिए 10 वर्स की लागतार सेबा, CBAC, ICIC, BACB से अस्थाई लोग में उच्छे मादमिक विद्याले के सिक्षक के पत पर 10 और मादमिक विद्याले में 12 वर्स की लागतार सेबा, योगदान कीती थी या प्रसिक्षा नहरता प्राप करने कीती थी जो बाद कीती थी है उसकी आधार पर गननना होगी दोनों ही पद नए संबर के रोश् शंबर के है इसलिए रोश्टर क्लियरंस में समस्या नहीं है सरकार का लक्ष है अगले सत्र से स्कूलों में प्रधान आध्यापक और प्रधान सिक्षक नियुक्त कर दिया जाए प्रधान सिक्षक पद के लिए योग्यता 40,518 प्रात्मिक स्कूलों के प्रधान सिक्षक की नियुक्ति के लिए नीजी स्कूल के सिक्षक को मौका नहीं मिलेगा पंचायत या नगर प्रणमिक सिक्षक के पदपर नियुनतम आठ साल तक लागतार सेवा कर चुके शिक्षक आवेदन कर सकेंगे पंचायती रा संस्था या नगर निका संस्था के तहद असनातक शिक्षक जिनकी सेवा संपुष्ट है यानि जो दो साल से अधिक कारे कर चुके हैं वे आवेदन कर सकेंगे के वर्स 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक के लिए शिक्षक पातर ता परिचान रुट्पिरण होना आवस्यक हैं मानिता प्रक्त विश्विद्याले से कम से कम 50% अंकों के साथ असनातक रुट्पिरण होना चाहिए और प्रधाना ध्यापक के यहोगता नियुनतम 31 से सेटालिस वर्ष की आयू शिक्षक प्रधाना द्यापक के लिए अवेदन के पातर होंगे। कि इस डियस की सास्त्री की डिग्री को असनाता के समतुले माना जाएगा। व्यार्थी को बीएड या बीएड या बीएससी एड उतिर्ण होना चाहिए। चाहिए। तो यह सब आहरता होनी चाहिए। साथ में उनको मतलब जो जितना भी पद है 45,822 उसमें से 16,000 महिलाओं के लिए आरक्षित रहेगा। जो 35 परतिशत आरक्षित मिला है उससाब से और सारा योगिता वगरा हम लोग देख लिए हैं सैलरी भी देख लिए है कि कितना सैलरी जो है वो मिलेगा। तो चलिए फिलाल इस वीडियो में इतना ही मैं मिलती फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ जो भी लोग चैनल पे नए हैं या पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लिज सबसे पहले आपको मिलेगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें हमारे शाथ बने रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद